हेलो दोस्तों, तो class 9th का मैथ का ओरिजिनल क्वेश्चन पेपर आ चुका है, तो इसके आंसरों को जल्दी से देख लीजिए। इसके आंसर हैं, जैसे इसमें पहला क्वेश्चन है तीन सौ सत्ताईस बटे पाँच सौ, तो इसमें अगर हम जीरो का भाग, डबल जीरो का भाग देंगे तो तीन पॉइंट सत्ताईस हो जाएगा। अब इसका पाँच में अगर भाग देंगे तो इसमें क्या है, तीन में भाग नहीं जाता है, तो इसका आंसर, इसका मतलब हो गया जीरो बार जाएगा। तो इसमें अब जीरो कौन सा है, तो ये जीरो नहीं है पहली संख्या, ये जीरो नहीं है, ये जीरो नहीं है, तो ये डी ऑप्शन क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। तो ऑप्शन से करना है ये क्वेश्चन। ऐसे अगला क्वेश्चन है इसमें, इसमें क्या है, अगला क्वेश्चन है इसमें बहुपद, तो बहुपद की घात बतानी है। तो इसमें चर क्या है, बाई, तो किसी चर की अधिकतम घात ही उस बहुपद की क्या कहलाती है, घात कहलाती है। तो किसी, ये ध्यान रखना है हमेशा, किसी चर की अधिकतम घात ही क्या होती है, उस, उस बहुपद की घात होती है। तो बहुपद की घात क्या हो जाएगी, दो। ऐसे अगला है मूल बिंदु के निर्देशांक, तो सबको पता है जीरो कॉमा जीरो होते हैं मूल बिंदु के निर्देशांक। ऐसे अगला क्वेश्चन है किसी त्रिभुज के, किसी त्रिभुज के एक अनुपात दो अनुपात तीन में विभाजित है, तो अगर हम जोड़ेंगे तो एक एक्स प्लस दो एक्स प्लस तीन एक्स कितना हो जाएगा, छः एक्स हो जाएगा। और टोटल क्या होता है, तीनों कोणों का योग एक सौ अस्सी होता है, तो छः से इसको काटेंगे तो तीस बार कटेगा। इसका मतलब क्या हो गया, एक्स का मान तीस है, एक्स का मान तीस हो गया, तो एक्स का मान इसमें रखेंगे तो एक गुणा तीस, ऐसे ही दो गुणा तीस, तो पहला जो सबसे छोटा कोण आएगा कितने का आएगा, तीस का आएगा। इसका मतलब क्या हो गया, सबसे छोटा तीस, उसके बाद साठ, उसके बाद नब्बे हो जाएगा। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, सबसे छोटा तीस हो जाएगा। ऐसे अगला क्वेश्चन है इसमें त्रिभुज के तीनों कोणों का योग तो क्या है, अभी बताया मैंने एक सौ अस्सी होता है, तो एक सौ अस्सी सही हो जाएगा इसका, एक सौ अस्सी आंसर क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। ऐसे अगला कोण है, ऐसे ऐसा कोण जिसका एक सौ अस्सी मान होता है तो उसको सरल कोण या ऋजु कोण कहते हैं, सरल कोण या ऋजु कोण। ऐसे अगला क्वेश्चन है आयत की लंबाई साठ है, आयत की लंबाई बीस और चौड़ाई दस है, तो क्षेत्रफल आयत का परिमाप होता है दो गुणा लंबाई प्लस चौड़ाई, तो बीस प्लस दस कितना हो जाएगा, दस तीस, तीस दूनी साठ हो जाएगा, तो साठ इसका सही हो जाएगा। ऐसे ही वर्ग की भुजा सात मीटर है तो वर्ग का क्षेत्रफल, तो वर्ग का क्षेत्रफल भुजा का स्क्वायर होता है, तो सात का स्क्वायर कितना हो जाएगा, उनचास हो जाएगा, तो उनचास इसका सही हो जाएगा। किसी बंटन का परास, अब देखिए बंटन का परास, इसका मतलब क्या हो गया, लास्ट में क्या है पचास है, तो अगर हम इसमें क्या है एक अंत, अंतर का भाग देंगे तो क्या हो जाएगा, दस पंजे पचास, तो पाँच पाँच इसका सही हो जाएगा। वैसे भी अगर हम ऐसे करेंगे तो जीरो से दस, दस से बीस, ऐसे पचास तक पहुँचेंगे तो ये कितने अंतराल हो जाएंगे, पाँच हो जाएंगे, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, पाँच सही हो जाएगा। ऐसे ही अगला क्वेश्चन है इसमें, अगला क्वेश्चन देखिए इसमें किसी श्रेणी का बहुलक, बहुलक क्या होता है। अब देखिए किसी श्रेणी का बहुलक क्या है, सर्वाधिक होता है, सर्वाधिक मूल्य वाला क्या होता है, बहुलक होता है, तो बी ऑप्शन इसका सही हो जाएगा। बी ऑप्शन क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा, सर्वाधिक मूल्य क्या होता है, सही होता है। ऐसे अगला है देखिए इसमें Y minus two x minus तीन है ये, तो बाई का मान पाँच रख दें तो क्या एक्स का मान क्या आएगा, तो बाई का मान अगर पाँच रखेंगे तो ये क्या हो जाएगा, दो एक्स माइनस तीन बराबर जीरो। तो ये क्या हो जाएगा, पाँच में से तीन जाएंगे तो दो बचेंगे और ये दो एक्स हो जाएगा। तो इसका मतलब क्या हो गया, एक्स का मान क्या आ जाएगा, एक आ जाएगा। तो एक्स का मान क्या हो जाएगा, एक सही हो जाएगा। या फिर देखिए ये बताना है तीन कॉमा माइनस चार किस किस में होते हैं, तो देखिए इसमें इसमें प्लस प्लस होते हैं, इसमें क्या होते हैं, इसमें इस पहला क्या होता है माइनस का होता है, दूसरा प्लस का होता है, और इसमें माइनस माइनस के होते हैं, और इसमें क्या होता है प्लस माइनस होता है। तो ये क्या है प्लस माइनस, तो ये क्या हो जाएगा, चतुर्थांश कौन सा हो जाएगा, चौथा हो जाएगा। तो चौथा इसका चतुर्थांश हो जाएगा। संपूरक कोण की परिभाषा देखिए लिख लीजिए इसको। संपूरक कोण की परिभाषा क्या होती है, ऐसे दो कोण, ऐसे दो कोण जिनका योग क्या होता है, ऐसे दो कोण जिनका योग क्या होता है 180 होता है, उनको क्या कहते हैं, संपूरक कोण कहते हैं। ऐसे अगला क्वेश्चन है इसका, देखिए त्रिभुज पी ओ क्यू में एक्स का मान निकालना है। तो देखिए अभी बताया मैंने सरल रेखा का मान, सरल कोण का मान, पूरा कोण कितना होता है 180 का होता है, तो 180 का होता है, तो ये क्या हो जाएगा, तीनों को जोड़ें तो 40 प्लस चार एक्स प्लस तीन एक्स बराबर क्या होना चाहिए, 180 होना चाहिए। तो इसका मतलब क्या हो गया, ये 40 प्लस चार एक्स, ये क्या हो जाएगा चार और तीन सात एक्स, तो 180 माइनस क्या हो जाएगा 40 बराबर क्या हो जाएगा सात एक्स। तो 180 में से 40 जाएंगे तो कितने बचेंगे 140, और सात का भाग लगाएंगे तो एक्स का मान क्या आ जाएगा सात दूनी चौदह, तो एक्स का मान क्या आ जाएगा बीस आ जाएगा। एक्स का मान क्या आ जाएगा बीस आ जाएगा। ऐसे ही अगला क्वेश्चन है इसमें, दो पूरक कोण आपस में समान हैं तो प्रत्येक का मान क्या होता है। देखिए पूरक कोण का योग होता है अस्सी का, योग होता है अस्सी का, समान है तो इसका मतलब क्या हो गया दो एक्स हो गया, तो दो का भाग देंगे तो क्या हो जाएगा नब्बे हो जाएगा, तो क्या हो जाएगा दो का भाग देंगे तो चालीस हो जाएगा, चालीस हो जाएगा, तो चालीस चालीस के हो जाएंगे, दो का भाग देंगे तो। ऐसे अगला है, जब आयताकार, आयताकार क्षेत्र का क्षेत्रफल सब क्षेत्रफल ज्ञात है तो इसमें टाइल्स की संख्या, तो देखिए किसी, किसी भी संख्या का निकालना है तो क्या करते हैं हम, बड़े का क्षेत्रफल, बड़े भाग का क्षेत्रफल बटे एक, एक भाग का क्षेत्रफल, तो बड़े भाग का क्षेत्रफल बटे एक भाग का, तो पूरी फर्श का क्षेत्रफल में अगर एक, एक फर्श का एक टाइल का भाग दे देंगे तो हमें क्या हो जाएगा, संख्या पता चल जाएगी। तो इसमें आंसर फॉर्मूला क्या होगा, बड़े, बड़े फर्श का क्षेत्रफल बटे एक फर्श, एक टाइल का क्षेत्रफल। ऐसे अगला क्वेश्चन है इसमें, त्रिभुज ए बी सी की भुजाएं क्या हैं, भुजाएं ए बी सी हैं तो इसका अर्ध परिमाप, देखिए परिमाप होता है A plus B plus C होता है, और अर्ध परिमाप बोल रहा है तो बटे में क्या हो जाएगा दो हो जाएगा। ऐसे अगला क्वेश्चन है, संकलन की दृष्टि से आंकड़े कितने प्रकार के होते हैं, तो इसका आंसर मुझे क्या है कमेंट बॉक्स में बताना है। ऐसे अगला देखिए, संख्या बी क्या है, एक परिमेय संख्या है, यदि इसे क्या है पी बटे क्यू के रूप में, आंसर में क्या आएगा पी बटे क्यू के रूप में लिखा जाता है जहाँ पी और क्यू क्या है, एक पूर्णांक है और क्यू का मान जीरो नहीं होना चाहिए। ऐसे घन का पृष्ठीय क्षेत्रफल, तो घन का पृष्ठीय क्षेत्रफल क्या होता है, छः गुणा भुजा, छः गुणा भुजा होता है। घन का क्षेत्रफल क्या होता है, छः गुणा पृष्ठीय क्षेत्रफल घन छः गुणा भुजा। ऐसे नब्बे डिग्री का कोण को पूरक कोण का परिमाप, तो नब्बे डिग्री का कोण के पूरक कोण का परिमाप क्या होता है, तो परिमाप क्या हो जाएगा, परिमाप क्या हो जाएगा, ये नब्बे डिग्री का कोण है तो क्या हो जाएगा परिमाप, इसका परिमाप हो जाएगा। इसका आंसर भी मुझे कमेंट में बताइए, अभी मुझे इसका आइडिया नहीं आ रहा है। तो ऐसे ही अगला है, देखिए अगला है इसमें ये है टू एक्स क्यू माइनस, तो इसमें क्या है, ये क्या है, ये बहुपद है, ये त्रिघात का, तो इसमें x का मान निकालना है। तो x का मान, x के मान अलग अलग मानों पे रख के निकालने हैं, तो अलग अलग मानों पे रख के निकालेंगे तो देखिए इसमें क्या होगा, पहले पे क्या होगा, पहले पे देखिए दोस्तों क्वेश्चन नंबर ये बारह है, इसका मैं डायरेक्ट इसका आंसर बता देता हूँ, ये बता देता हूँ, बस मान रखने हैं आपको। तो मान अगर तुम रखोगे तो इसके आंसर क्या हो जाएंगे, देखिए इसके आंसर क्या है, x का क्या है, देखिए x का मान अगर हम यहाँ पे मान लो दो रख दें तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, समीकरण का मान क्या आ जाएगा, दस आ जाएगा। क्या आ जाएगा, दस आ जाएगा। कि क्या करना है, दो का मान x की जगह पे रखते जाना है, जैसे ये दो का क्यूब हो जाएगा, ये दो का स्क्वायर हो जाएगा, ऐसे क्या है रखना है और कैलकुलेशन करेंगे तो x का मान, वो समीकरण का मान दस आ जाएगा। ऐसे x का मान माइनस तीन रखेंगे तो क्या होगा, x का मान माइनस तीन रखेंगे तो क्या हो जाएगा, माइनस का दो सौ एक आएगा, माइनस का दो सौ एक आएगा। ये करके देखने हैं, सरल करके देखने हैं। ऐसे अगला है x का मान जीरो रखेंगे तो देखिए ये तो सरल है, x का मान अगर जीरो रखेंगे तो ये जीरो, ये जीरो, ये जीरो, ये जीरो, तो क्या बचेगा बारह, इसका आंसर हो जाएगा। ऐसे ही अगर ये रखेंगे d का मान माइनस एक, x का मान माइनस एक रखेंगे, x का मान माइनस एक रखेंगे तो क्या हो जाएगा, देखिए माइनस एक रखने पे क्या आएगा, माइनस का बीस आ जाएगा। क्या आ जाएगा, माइनस का बीस। ये आपको रख के देखने हैं। ऐसे अगला क्वेश्चन है, देखिए अगला क्वेश्चन है इसका, अगला है गुणनखंड ज्ञात कीजिए। तो देखिए ये द्विघात बहुपद है, ये इसको मैं अलग से अलग से इसकी वीडियो बना देता बना दूंगा, तो तब तक के लिए देखिए दोस्तों अगर मैं इनको अभी कराऊंगा तो ये क्या है, वीडियो बड़ी हो जाएगी, इसके इसलिए क्या है आप कमेंट में बता देना, मैं इनको गुणनखंड करना बता दूंगा। देखिए इसका इस, इस पहले का क्या है, इसके आंसर आएंगे चार कॉमा तीन आएंगे इसके आंसर, और दूसरा जो बी है इसके आंसर क्या आएंगे, इसके आंसर आएंगे दो कॉमा दो, दो कॉमा दो आएंगे। ऐसे अगला क्वेश्चन है इसमें देखिए अगला क्वेश्चन है निम्न के मान ज्ञात कीजिए। तो देखिए ये तो बहुत ही सरल है, ये किसका स्क्वायर है, ये नौ का स्क्वायर है, तो हम इसको ऐसे लिख सकते हैं नौ का स्क्वायर और बट बटे ये क्या है एक बटे दो, तो दो से दो कट जाएगा तो क्या आ जाएगा इसका आंसर नौ इसका आंसर हो जाएगा। ऐसे ही अगला है, ये किसका है, दो का, दो की पावर छः है, ये दो की पावर छः है और गुणा में क्या है, एक बटे छः, तो छः से छः कट जाएगा तो क्या आ जाएगा इसका आंसर दो हो जाएगा। ऐसे इसका क्या है, ये क्या है, पाँच की घात तीन है, ये पाँच की घात तीन है और गुणा में क्या है, एक बटे तीन, तो ऐसे ही तीन से तीन कट जाएगा तो क्या बचेगा, पाँच बचेगा, तो इसका आंसर पाँच हो जाएगा, इसका आंसर दो हो जाएगा और इसका आंसर नौ हो जाएगा। तो ये क्या है, सरल है। ऐसे अगला क्वेश्चन देखिए, इसमें अगला है, इसमें 120 डिग्री के कोण को, कोण की रचना कीजिए। तो देखिए 120 डिग्री के कोण की रचना, ये क्या है, ये तो और ही सरल है। 120 डिग्री के कोण की रचना, इसका मतलब क्या हो गया, 120 का क्या है, एक पहले तो एक क्या है, एक रे-, रेखाखंड खींचना है, रेखाखंड खींचना है, फिर क्या है, एक चाप बनाना है। चाप को पहला जो चाप होता है साठ का होता है और दूसरा 120 का, तो ऐसे क्या करना है, 120 का हो जाएगा ये, ये फिर इसका क्या है, इस कोण का समद्विभाजन करना है। तो समद्विभाजन करने के लिए क्या करेंगे, यहाँ इससे यहाँ पे चाप काटेंगे और इस, इस पॉइंट से यहाँ पे चाप काटेंगे और इसको क्या कर देंगे, खींच देंगे। तो क्या है, ये साठ साठ के हो जाएंगे, ये वाला साठ का और ये वाला साठ का। तो ऐसे क्या करते हैं, इसका समद्विभाजन करते हैं। ऐसे अगला क्वेश्चन है, अथवा में है ये, एक पाँच सेंटीमीटर रेखाखंड खींचना है। पाँच सेंटीमीटर का रेखाखंड खींच के इसके बाहरी बिंदु पी से क्या है, इस पर लंब खींचना है। ऐसे अगला है, इसमें त्रिभुज ए बी सी की रचना करनी है। जैसे देखिए ये मान लीजिए ए बी सी है, ये इसका ए ये है, ये ए है, ये पाँच का है। जैसे ये क्या है, ये तो सात की है, ये पाँच की है और ये चार की है, ये सात की है और ये पाँच की है और ये चार की है, ऐसे बनानी है। और क्या है, बी सी पर इस यहाँ से लंब डालना है, ए बी सी पर क्या है, ए से लंब डालना है। तो ऐसे करना है, ये इसको हो जाएगा ये। ऐसे अगला क्वेश्चन है इसमें समबाहु त्रिभुज पी क्यू आर, तो ये क्या है, समबाहु त्रिभुज पी क्यू आर की रचना करनी है। देखिए इसको कैसे बनाएंगे, पाँच पॉइंट पाँच सेंटीमीटर। अब ये पता है समबाहु त्रिभुज की तीनों भुजाएं समान होती हैं, तो इसमें क्या है, ये नीचे की पाँच पॉइंट पाँच की बना ली हमने। फिर क्या करेंगे हम, पाँच पॉइंट पाँच का क्या है, प्रकार से चाप काटेंगे। फिर क्या है, यहाँ से नोक रख के ऐसे चाप काटेंगे और यहाँ से पाँच पॉइंट पाँच का ऐसे चाप काटेंगे, जहाँ पे ये कटेंगे वहाँ से इसको क्या है मिला देंगे। तो ये क्या है, तीनों ही पाँच, पाँच पॉइंट पाँच की बन जाएंगी। तो ये बहुत ही सरल क्वेश्चन है ये। ऐसे अगला है, देखिए ये क्या है, एक वर्गाकार मैदान का क्षेत्रफल। तो वर्गाकार मैदान का क्षेत्रफल दे रखा है इसने, तो इस, इससे हम भुजा निकाल सकते हैं। कैसे, क्योंकि क्षेत्रफल होता है जो वर्ग का क्षेत्रफल भुजा का स्क्वायर होता है। तो इसका मतलब क्या हो जाएगा, ये हो जाएगी बीस पच्चीस है ये, तो यहाँ से स्क्वायर हटेगा तो ये रूट हो जाएगा, इसका मतलब एक बट्टे दो हो जाएगा ये। तो इसका मतलब ये क्या हो जाएगा, ये पैंतालीस। तो एक्स का मान क्या आ जाएगा, भुजा क्या आ जाएगी पैंतालीस। क्या हो जाएगा ये बीस पच्चीस किसका वर्गमूल होता है, पैंतालीस का। तो इसका मतलब क्या हो गया, जो ये वर्ग है, वर्ग है इसके चारों ओर क्या है, एक वर्गाकार, चारों ओर वर्गाकार क्या है, दूसरी क्या है, चौड़ा मार्ग है ये, ये तो है मैदान है और ये क्या है, चौड़ा मार्ग है ये वाला। तो इसका क्षेत्रफल पूछ रहा है ये। तो अब देखिए ये ये छोटा हिस्सा तो है पैंतालीस का क्षेत्रफल है इसका, इस इसका तो पैंतालीस की भुजा है, इसका क्षेत्रफल है बीस पच्चीस, और बड़े का क्षेत्रफल निकालेंगे तो ये क्या है तीन पॉइंट पाँच सेंटीमीटर का क्या है ये आगे बढ़ रहा है। तो इसका मतलब क्या हो गया, दोनों तरफ से सात सात बढ़ गया। तो इसका मतलब क्या हो गया, पैंतालीस प्लस सात मतलब बावन बढ़ गया, बावन बढ़ गया। इसका मतलब क्या हो गया, बावन का स्क्वायर बढ़ गया, बावन का क्या हो गया, स्क्वायर बढ़ गया। और बावन का स्क्वायर क्या होता है, बावन का स्क्वायर होता है बीस, बावन का स्क्वायर होता है सत्ताईस जीरो चार। इसका मतलब क्या हो गया, जो बड़ा है, जो बड़ा बड़ा वर्ग है उसका क्षेत्रफल तो है, उसका क्षेत्रफल तो है सत्ताईस जीरो चार और छोटे का है बीस पैंतालीस। तो अगर सत्ताईस जीरो चार में से बीस पैंतालीस घटाएंगे तो क्या हो जाएगा, छः सौ छः सौ उन्यासी। तो छः सौ उन्यासी क्या हो जाएगा, इसका सही आंसर हो जाएगा छः सौ उन्यासी मीटर स्क्वायर। तो जो मार्ग होगा उसका आंसर क्या हो जाएगा, छः सौ उन्यासी। बहुत ही सरल क्वेश्चन है ये। तो देखिए एक ऐसे अगला है, एक कमरे में, एक कमरे की लंबाई चौड़ाई। अब देखिए कमरे, कमरा कैसा होता है, घनाभकार होता है, और घनाभ का, घनाभ का क्षेत्रफल पता है सबको, दो गुणा लंबाई गुणा चौड़ाई, मतलब L B plus B H plus B H plus H L होता है। इसका मतलब क्या हो गया, देखिए दो गुणा, फिर क्या करना है हमें, पाँच का इससे करना है, फिर इस पाँच का इससे करना है, फिर इसका इससे करना है, फिर इसका फिर वापस इससे करना है। तो फिर क्या है, फिर उस पूरे का क्या है, दो से गुणा कर देना है। जो भी क्षेत्रफल आएगा, जो भी क्षेत्रफल आएगा मीटर स्क्वायर, उसमें क्या है, ये, ये क्या है, प्रति, प्रति पंद्रह रुपये है, तो एक, एक मीटर के पंद्रह रुपये हैं। तो जो भी क्षेत्रफल आएगा उसमें क्या है, पंद्रह का जो गुणा कर देंगे उसमें क्या है, वो क्या हो जाएगा, उस हमारा पैसे निकल जाएंगे, तो वही क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। ऐसे अगला क्वेश्चन है, देखिए ये वाला, ये सरल है। परिमेयकरण का मतलब क्या होता है, जो हर होती है, हर, हर में जो संख्या होती है, हर में जो क्या होती है संख्या होती है, उसका क्या है ऊपर नीचे गुणा कर देते हैं चिन्ह बदल के। तो रूट दो ये प्लस है तो माइनस हो जाएगा, रूट दो गुणा माइनस तीन, तो ऐसे ऊपर भी कर देंगे नीचे भी कर देंगे, माइनस माइनस तीन हो जाएगा। तो गुणा करेंगे तो क्या हो जाएगा, ये गुणा करेंगे तो ये क्या हो जाएगा, ऊपर तो क्या हो जाएगा whole A minus B A plus B हो जाएगा। तो इसका मतलब क्या हो जाएगा, रूट दो माइनस रूट तीन बट्टे क्या हो जाएगा माइनस एक, और भाग देंगे तो माइनस एक का तो क्या हो जाएगा रूट दो, ये रूट तीन पहले आ जाएगा और रूट दो माइनस, तो ये क्या हो जाएगा सही आंसर हो जाएगा। ऐसे अगला क्वेश्चन है, देखिए अगला क्वेश्चन है इसमें सत्ताईस की पावर, तो ये भी वही है, ये क्या है, ये तीन का, तीन का स्क्वायर लिख सकते हैं और गुणा दो बटे तीन गुणा, ऐसे ही इसको क्या लिख सकते हैं, तीन का, तीन का क्यूब फिर दोबारा से लिख सकते हैं गुणा एक बटे तीन, ऐसे ही गुणा इसको क्या लिख सकते हैं, तीन की पावर, तीन की पावर इसको क्या लिख सकते हैं चार तीन, तो और इसकी ये है चार बटे तीन, तो इससे ये कट जाएगा, ये तीन का स्क्वायर है, ये तीन का क्यूब है, ये इस इससे ये कट जाएगा तीन का स्क्वायर, इससे ये कट जाएगा तीन और इससे ये कट जाएगा तो तीन का इक्यासी। तो ये यहाँ से तो आएगा नौ, यहाँ से तीन, यहाँ से क्या हो जाएगा तीन का स्क्वायर नौ गुणा यहाँ से तीन का, यहाँ से तीन का ये ये कट जाएगा तो तीन आ जाएगा, गुणा यहाँ से क्या हो जाएगा तीन का, तीन की घात चार, तो टोटल क्या हो जाएंगे इनको गुणा करने पर आंसर आ जाएगा। ऐसे ही अगला क्वेश्चन है इसका, ये क्या है देखिए इनका फॉर्मूला बता देता हूँ मैं। इसका फॉर्मूला होता है A cube minus B cube minus three A square B plus three A B square. तो इस फॉर्मूले को रखेंगे तो ये क्या हो जाएगा इसका आंसर। ऐसे ये प्लस वाला है A cube plus B cube plus three A square B plus three A B square, तो ये दोनों क्या है हो जाएंगे। ऐसे अगला क्वेश्चन है निम्न समीकरण को क्या है विलोपन विधि से। अब देखिए विलोपन विधि क्या होती है, विलोपन में क्या है या तो एक्स एक्स के मान को या वाई वाई के मान को बराबर कर लेते हैं और बराबर होते ही क्या है उनको चिन्ह बदल के काट देते हैं, तो जो आंसर आते हैं एक्स और वाई के वही क्या हो जाते हैं हमारे आंसर हो जाते हैं। तो ऐसे करना है, ये करके देखना। ऐसे अगला क्वेश्चन है इसमें पिता की आयु। अब देखिए पिता की आयु, पिता की आयु पुत्र की आयु की छः गुने से पाँच अधिक है। अगर पुत्र की हम एक्स मानते हैं, पुत्र की मान लो एक्स मान ली, तो पिता की क्या हो जाएगी, पिता की हो जाएगी छः गुने से, मतलब छः एक्स प्लस पाँच अधिक, तो पाँच एक्स प्लस पाँच हो जाएगी। और बाद में क्या बोल रहा है सात वर्ष पश्चात, तो दोनों की क्या है सात सात बढ़ जाएगी, इसकी भी बढ़ जाएगी छः एक्स प्लस पाँच की भी सात बढ़ जाएगी। तो ऐसे करके जो आंसर आएगा एक्स का, जो पुत्र का, जो पुत्र की आयु आएगी वो कितनी आएगी, ऐसे करके देखेंगे तो ये पुत्र की आयु आएगी चार वर्ष, पुत्र की आएगी चार वर्ष और छः गुने से चार पाँच अधिक का मतलब हो जाएगा छः चक चौबीस और पाँच उनतीस, तो पिता की आ जाएगी उनतीस, तो पुत्र की आयु चार और पिता की आयु उनतीस हो जाएगी। ऐसे अगला क्वेश्चन है, देखिए बिंदुओं को क्या है निर्देशांक में, ये क्या है निर्देशांक वालों को क्या है इस पर आलेखित करना है। तो ये तो बहुत ही सरल है, कर देंगे, ऐसे मान रखने हैं, ये ऐसे मान रखने हैं और करना है। ऐसे अगला क्वेश्चन है ये, ये क्या है इसका आलेख खींचना है। तो देखिए आलेख कैसे खींचते हैं, तीन एक्स माइनस दो है तो बराबर में दो हो जाएगा ये प्लस का, और एक्स का भाग लगाएंगे तो क्या हो जाएगा दो बटे तीन। इसका मतलब क्या हो गया, ये ग्राफ पे करेंगे तो दो बटे तीन का मतलब हो गया जीरो से हल्का सा बड़ा। मान लो यहाँ पे है तो इसका क्या है ये रेखा का समीकरण क्या है एकदम सीधा हो जाएगा, तो x बराबर क्या हो जाएगा दो बटे तीन हो जाएगा। ये क्या हो जाएगा इसका आलेख हो जाएगा। ऐसे अगला क्वेश्चन है इसमें, अगला क्वेश्चन है देखिए इसमें ये क्या है त्रिभुज, ये क्या है त्रिभुज है ये ए बी सी, इसमें क्या है ये ए बी और सी के मान दे रखे हैं, तो ए बी, ए बी का मान निकालना है। ऐसे ये है, ऐसे ही देखिए इनको क्या है, इनको मैं अगली वीडियो में बता दूंगा पार्ट सेकंड में क्या है। वीडियो काफ़ी लंबी हो गई है तो दोस्तों यहीं तक, यहीं तक है और आगे पार्ट टू का इंतज़ार करना। तब तक के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लो। धन्यवाद।